आज हम बनाने वाले हैं Sajwan Dal। इसमें ढेरों सारे यहाँ पर सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं और आजकल तो समर सीजन चल रहा है और विंटर सीजन भी साथ में आ रहा है, तो ढेरों यहाँ पर इसमें सब्जियाँ पड़ती हैं और आजकल खूब सारी ताज़ी और फ्रेश सब्जियाँ भी आ रही हैं मार्केट में। तो ऐसे में हम बना सकते हैं ये Sajwan Dal, बहुत टेस्टी होती है। दाल, चावल, पराठा, पूरी किसी भी चीज़ के साथ हम इसे सर्व कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Sajwan Dal की रेसिपी, जो कि उत्तराखंड में बनती है। हमारी काफ़ी सारी वहाँ पर वेजिटेबल लोकल होती है और दालें भी लोकल होती है। तो इस तरीके के हम दाल और सब्जियाँ एक साथ बनाते हैं, उसको बना बोलते हैं हम Sajwan Dal। बहुत टेस्टी होती है, आप भी ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा और खूब इंजॉय कीजिएगा। बिना देरी किए देर देखते हैं इसकी झटपट सी रेसिपी। यहाँ पर जितने भी प्रकार के हमारे पास वेजिटेबल होते हैं हम सब ले लेंगे इस दाल में। बहुत सारे वेजिटेबल भी पड़ते हैं और खूब सारे यहाँ पर दाल भी। तो मैंने यहाँ पर वेजिटेबल कट कर ली है, मूली भी ली है, लौकी ली है, कद्दू भी लिया है, गाजर ली है, शिमला मिर्च ली है, प्याज लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, टमाटर लिया है, शिमला मिर्च भी ली है। तो सबको हमने कट कर लेना है, क्योंकि गाजर जल्दी से गलता नहीं है तो इसलिए उसको मैंने बारीक बारीक काटा है। और मूली और लौकी, इसमें तोरी भी डाल सकते हो, टिंडा डाल सकते हो। जितनी इसमें वेजिटेबल और दालें रहेंगी उतनी ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी बनती है। तो दालें भी हमने यहाँ पर धो ली हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हम इसमें बनाने वाले हैं, क्योंकि ये प्रेशर कुकर में ही बनती है। तो हम डालेंगे यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच तेल, आप चाहे तो घी भी ले सकते हो यहाँ पर। और जैसे यहाँ पर घी गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे जीरा एक चम्मच। और इस दाल में राई के दाने भी बहुत अच्छे स्वाद देते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर राई के दाने डाल सकते हो, चाहे तो सरसों के दाने और जीरा भी, कुछ भी डाल सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो इसमें एक तड़का हम बाद में लास्ट में भी लगाएंगे। अब जैसे जीरा यहाँ पर तड़क जाए हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। यदि आप लहसुन का इस्तेमाल नहीं करते हो तो इसकी इसकी भी कर सकते हो, और यदि ताज़ा और फ्रेश ले रहे हो तो उसी टाइम कट करके भी डाल सकते हो। जैसे भुन जाएगा हम इसमें डालेंगे प्याज, बारीक काट लिया था क्योंकि इसमें सब्जियां भुनती नहीं हैं, हम ऐसे डायरेक्ट डालते हैं। तो इसमें डालेंगे अब गाजर, कद्दू जाएगा इसमें, लौकी, तोरी, जितनी भी प्रकार की सब्जियां हैं सब हम इसमें डालेंगे जितनी हमने कट कर रखी हैं।
तो कद्दू और लौकी तो बहुत जल्दी उबल जाती है। तो यहाँ पर मैंने मूली भी ली थी दो छोटी और इनको लंबा सा कट कर दिया था। टमाटर लिया है और यहाँ पर लिया मैंने आधा ये शिमला मिर्च और दालें लिए हैं, दालें धोकर अच्छे से इसको हम डाल देंगे अब। और अब जाएगी इसमें उड़द दाल। तो जब सारी दालें यहाँ पर गल जाएंगी, बहुत ही अच्छा स्वाद और टेस्ट देती है इस दाल को, बहुत अच्छा बनाती है। रोटी, पूरी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ हम इसको सर्व कर सकते हैं। सारी दालें यहाँ पर मिल गई है, सब्जी भी। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच यहाँ पर रेड चिल्ली पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्च नहीं लिया। आप चाहे तो हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हो और हरी मिर्च कट करके भी डाल सकते हो। तो इसको हम भूनेंगे नहीं, डायरेक्ट इसमें डालेंगे पानी। अब दुगना यहाँ पर तिगुना पानी पड़ेगा दाल और सब्जियों को पकने के लिए। इसमें लगा लेते हैं ढक्कन और तीन से चार सीटें इसको आने लगेंगे जब, तब हम इसको बंद कर देंगे, क्योंकि सब्जियों को पकने में भी टाइम लगता है, दालें तो जल्दी पक जाती है। और अच्छे से एक साथ मिल जाएंगे तो तीन से चार सीटियाँ पर लगाएंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा ढक्कन हिलाएंगे, पहले सीटी चेक कर लेंगे। और दाल बहुत अच्छे से पकी है, सब्जी भी अच्छे से पक चुकी है। तो इसमें जाएगा ये हरा धनिया। अब इसके लिए करते हैं एक तैयारी, तड़का लगाएंगे इसमें। और मैंने यहाँ पर तड़का पैन लिया है। अब इसमें यहाँ पर घी जाएगा, आप इसमें घी का इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद जाता है। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच यहाँ पर भर के दो करछी घी लिया है। सब्जियों आप जितने हमारी वेजिटेबल हैं, दाल हैं, उसकी आवश्यकता के अनुसार मैंने यहाँ पर दो चम्मच भर के घी लिए। और ये इसको यहाँ पर ये लिया मैंने जखिया, ये भी उत्तराखंड का लोकल है, बहुत अच्छा स्वाद जाता है इसका, दाल सब्जी और हरी वाली सब्जी के साथ भी। तो जैसे यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम इसको डालेंगे ऊपर से, उससे पहले नहीं, क्योंकि ऊपर से पहले डालेंगे हम तो जैसे जिस तरीके का राई के दाने तड़कते हैं वो तड़कता नहीं, लेकिन इसमें बहुत ही स्वाद और क्रंच आता है। तो हम बाद में इसको डालेंगे, जैसे तड़कने लगेगा इसमें मैं डालूँगी एक मिर्च, बस एक ही डालेंगे हम। और अब डायरेक्ट डालेंगे दाल में Sajwan Dal। जैसे कि आप देख सकते हो सारी सब्जी वेजिटेबल हमारे पक के तैयार हैं और दाल भी उसमें पूरी मिल चुकी है।
तो अब मिला लेंगे। आप इसे पूरी, चावल, पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कीजिएगा। बहुत सारे वेजिटेबल आजकल आ रहे हैं तो तरह तरह के आप सब्जियां इस तरीके की दाल बना सकते हो। तो ये सांभर नहीं है। कई लोग पूछेंगे कि ये सांभर है, सांभर बिल्कुल भी नहीं है। हमारे उत्तराखंड की लोकल दाल है। इस तरीके की सब्जी और दाल वहाँ पर ज़रूर से बनती है, क्योंकि अपनी तरह तरह की दाल भी अपनी होती है और सब्जियाँ भी। तो गार्निश के लिए मैंने यहाँ पर रेड चिल्ली यहाँ पर भूनी थी हल्की सी एक, और हम यहाँ पर मैंने मूली कट कर रखी है, चटनी भी बनाई है। और हमारे इधर यहाँ पर सिलबट्टे में ही चटनी भी बनती है। चावल बनाए हमने यहाँ पर और दाल। तो आप किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व कीजिएगा और ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप ये रेसिपी। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्थी रेसिपी है। पूरी, पराठा, चावल किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हो। जब कोई सब्ज़ी या दाल समझ में ना आ रहा हो कि दाल भी या सब्ज़ी भी हमको बनाना है, तो इस तरीके के एक साथ दाल और सब्ज़ी बन जाती है, तैयार हो जाती है। तो कैसे लगी आपको मेरी आज की रेसिपी? यदि रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर से दबाइएगा। आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.